हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है एस Sol Solutions. मैं चंदन कुमार हाजिर हूँ आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करने वाले हैं लोक प्रशासन की प्रकृति के ऊपर, यानी लोक प्रशासन जो है वो एक कला है या फिर एक विज्ञान है। ये क्वेश्चन बहुत बार आपके ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन के स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम में आता है, चाहे वो किसी भी ईयर के स्टूडेंट हो, अगर उनके पास में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का सब्जेक्ट है या फिर वो किसी भी सेमेस्टर के स्टूडेंट हो, ओपन में पढ़ते हो या रेगुलर में, या फिर वो ऑनर्स के स्टूडेंट हो, या फिर वे ऐसे स्टूडेंट्स भी हो सकते हैं जो कि ऑनर्स ना ले रखी हो उन्होंने और प्रोग्राम के स्टूडेंट्स हो। तो चलिए गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करने वाले हैं लोक प्रशासन कला है या विज्ञान। बहुत से विचारकों ने अपने अपने ढंग से लोक प्रशासन को परिभाषित किया है और उसके बाद में कुछ लोग कहते हैं कि भाई लोक प्रशासन एक कला है, कुछ लोग कहते हैं नहीं कि जैसे राजनीतिक विज्ञान एक विज्ञान होता है, ठीक इसी प्रकार से जो लोक प्रशासन है वो भी एक विज्ञान है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो भाई लोक प्रशासन एक कला है या विज्ञान, यह दोनों एक बहस के मुद्दे और वाद विवाद के विषय हैं। अनेक विद्वानों ने इसे कला की श्रेणी में रखा है और बहुत सारे ऐसे विद्वान हैं जो लोक प्रशासन को राजनीतिक विज्ञान की तरह ही एक विज्ञान मानते हैं। चलिए दोनों के तर्कों के बारे में बात करेंगे। आपके एग्जाम में जिनके भी तर्क पूछे जाएं तो आप इसका आंसर लिख सकते हैं। तो भाई लोक प्रशासन एक कला के रूप में, तो आप लोगों को ध्यान रखना है। सबसे पहली बात तो कला क्या होती है? कला का मतलब होता है कि वह ज्ञान जो हमें अर्जित है, यानी अर्जित ज्ञान जिसका व्यवहारिक प्रयोग जीवन के लिए उपयोगी होने के रूप में किया जाता है, यानी एक ऐसा ही कला जिसे हम ज्ञान के रूप में अपने जीवन में उपयोगी ढंग से यूज़ करते हैं, वो हमारी क्या कहलाती है? कला कहलाती है। और ये कला जो है क्रियात्मक और यथार्थ रूप की कला है, यानी हो सकता है किसी चीज़ से जुड़ी हुई कला हो, एक्टिविटी से रिलेटेड, या फिर वास्तविकता के जीवन में आपकी हो सकती है। कला एक प्रकार का आपका कौशल भी होता है जो आप अगर उसे व्यवहारिक रूप से अपने जीवन में उतारते हैं तो वो आपका व्यवसाय भी बन सकता है। अनेक विद्वानों ने लोक प्रशासन को कला माना है और उन्होंने कहा है कि प्रशासन का उद्देश्य, जैसा कि आपको मैंने पढ़ाया है पिछली दो वीडियोस में लोक प्रशासन के बारे में, तो आपको ये तो पता चल ही चुका होगा कि भाई प्रशासन का उद्देश्य किसी कार्य या उद्देश्य की पूर्ति के लिए व्यक्तियों द्वारा किया गया कार्य क्या कहलाता है? लोक प्रशासन कहलाता है। अगर हम देखें इस दृष्टि से, अगर हम देखें कि भाई प्रशासन कला है या फिर प्रशासन के बारे में हम बात करें, कला नहीं भी है विज्ञान है, तो ऐसे बहुत सारे विद्वान हैं जिन्होंने अपने अपने ढंग से परिभाषित किया है। जैसे यहाँ पर नाम है एल उर्विक। एल उर्विक एक राइटर हैं, इनको इनका विद्वान है। इनका कहना है, इनका क्या कहना है, इनका कहना है कि भाई लोक प्रशासन एक कला है और ये अन्य कलाओं की तरह, प्रशासनिक कला की तरह खरीदा नहीं जा सकता। यानी अगर मैं बात करूँ एल उर्विक, इन, इनका कहना है कि भाई प्रशासन एक कला होती है और बाकी सब कलाओं को तो हम मार्केट में जाकर खरीद सकते हैं, परंतु जो प्रशासनिक एक ऐसी कला है जिसे खरीदा नहीं जा सकता। नंबर सेकंड पे आपके विद्वान आते हैं जिनका नाम है वाइट। वाइट का कहना है कि प्रशासन को विज्ञान मानने का प्रश्न भविष्य पर छोड़कर यह मानते हैं कि वर्तमान में हमारे लिए बहुत आवश्यक है, इसीलिए इसे हम कला की श्रेणी में रखते हैं। क्योंकि देखो भविष्य में कोई भी चीज़ नहीं बदलती है, साइंटिफिकली प्रूव होती है, ये विज्ञान होता है। और कला जो होती है वो क्या होती है, वर्तमान समय की हमें बातें बताती है। इसके अलावा आपके ऑडवी हीड या फिर एम पी शर्मा, इन्हें, इन्होंने क्या कहा है कि भाई जो ये एक ललित कला है, ये एक ऐसी कला है जो आपको काफ़ी अभ्यास के करने के बाद ही आपको ये गुण मिलता है। तो भाई यहाँ पर बात करते हैं प्रशासनिक, प्रशासन जो है एक कला है, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा अभ्यास, प्रशिक्षण और काफ़ी ज़्यादा दक्षता के बाद ही इसे हासिल किया जा सकता है। प्रशासन की योग्यता कौशल या फिर आपके अभ्यास पर निर्भर करती है। आपको ध्यान रखना है प्रशासन जो है वो किस पे निर्भर करता है, प्रशासन निर्भर करता है एक तो आपके अभ्यास पे और दूसरा इसका दूसरा इसका किस चीज़ के ऊपर निर्भर करता है, ये आपकी दक्षता पर निर्भर करता है। लोक प्रशासन के कला होने के पक्ष में तर्क, यानी लोक प्रशासन कौन-कौन सी ऐसी बातें जो लोक प्रशासन को एक कला बताती है। तो भाई प्रत्येक कला के कुछ निश्चित सिद्धांत होते हैं, कुछ निश्चित पद्धतियाँ होती हैं जिस पर वो कला आधारित होती है। कोई ड्राइंग की हो सकती है या फिर कोई शिक्षा की कला हो सकती है, तो वो निश्चित उनकी कार्य पद्धति होती है या निश्चित सिद्धांतों को वो फॉलो करती है। उसी को यदि इन सिद्धांतों का पालन ना किया जाए तो उस कला में निपुणता नहीं आ सकती, ये सब आपको पता चल गया होगा। उसी प्रकार लोक प्रशासन में भी कुछ निश्चित सिद्धांत होते हैं, अगर हम उसका पालन ठीक ढंग से नहीं करेंगे तो क्या है कि भाई लोक प्रशासन ठीक ढंग से नहीं चल पाएगा। इसीलिए कला की श्रेणी में हमने रखा है लोक प्रशासन को, और कला में निपुणता के लिए अभ्यास के बहुत ज़्यादा महत्व होता है। और ठीक इसी प्रकार से अगर आप एक अच्छे लोक प्रशासक बनना चाहते हैं तो उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा अभ्यास या बहुत ज़्यादा आपको चीज़ों के बारे में अध्ययन करना पड़ेगा। इसके बाद ही आप लोग एक ऐसे अच्छे शासक बन सकते हो, या फिर आप लोगों को एक अच्छी ट्रेनिंग दी जाए, एक अच्छे तरीके से आपको शिक्षण दिया जाए, इसके बाद ही आप अच्छे प्रशासक बन सकते हो। तो ये इसे हम इस तरीके से कला की श्रेणी में रख सकते हैं। कला में अनुभव के आधार पर परिपक्वता आती है, यानी कला में जैसे जैसे आपको एक्सपीरियंस आएगा वैसे वैसे आप मजबूत होते जाएंगे। उसी प्रकार लोक प्रशासन में अनुभव का विशेष महत्व होता है। किसी कला की सफलता के अंदर कोई भी व्यक्ति है उसकी रुचि ज़रूर इंटरेस्ट लेती है, यानी उसकी रुचि जो होती है, उसका जो इंटरेस्ट होता है या फिर उसको किसी चीज़ से प्रेरणा मिली होगी, इसके बाद ही उसमें उस कला के अंदर उसकी रुचि आएगी, वो उस चीज़ को अच्छे से कर पाएगा। तो ठीक इसी प्रकार से एक प्रशासक के लिए भी ये ज़रूरी है कि वो प्रशासन के प्रति रुचि ले। जब उसे अच्छी तरीके से ट्रेनिंग मिलेगी, अच्छी तरीके से वो चीज़ों का अध्ययन करेगा, अभ्यास करेगा, अपने जीवन में उतारेगा, उसके बाद ही वो एक अच्छा शासक या प्रशासक बन पाएगा, अन्यथा नहीं। विकास के तत्वों पर, अब अगला पॉइंट आप लोगों के लिए है, विकास के तत्वों पर भी लोक प्रशासन को कला माना जाता है, यानी विकास के तत्वों पर भी लोक प्रशासन को एक कला माना जाता है। जिस प्रकार कलाओं का विकास होता है उसी प्रकार लोक प्रशासन का भी विकास होता है। और ये क्या है, आपको ध्यान रखना है, परिवर्तनीयता काल का प्रमुख गुण है। जिस प्रकार कला की पद्धति या फिर कला की जो प्रक्रिया है वो परिवर्तनशील है। आप सबको पता होगा कि जो कला की जो प्रक्रिया है वो कैसी है, परिवर्तनशील है। परिवर्तनशील का मतलब क्या है कि वो अपने जो फेसेस है उसको बदलती रहती हैगी। कला की जो पद्धति हैगी वो बदलती रहती है समय के अनुसार। कला का जो तरीका है पहले कुछ और था, अब का और है, और हो सकता है आने वाले समय में कुछ और हो जाएगा। ये समय और परिस्थिति के अनुसार बदलती रहती है। ठीक यही चीज़ अगर हम देखें तो भाई लोक प्रशासन में भी अगर हमें देखने को मिलता है, बहुत सारे ऐसे प्रशासक रहे जो प्राचीन रीति रिवाजों के आधार पर पहले अपने शासन प्रशासन चलाते थे, परंतु आज कई सारी तकनीकों का इस्तेमाल कर रहे हैं और समय और परिस्थिति के अनुसार उसमें भी परिवर्तन लाए जा रहे हैं। अब हम बात करेंगे उन पॉइंटों के बारे में जो ये कहता है कि भाई लोक प्रशासन बल्कि कला नहीं, राजनीतिक विज्ञान की तरह ही एक सब्जेक्ट है। तो भाई लोक प्रशासन विज्ञान है अथवा नहीं, यदि विज्ञान है तो किस प्रकार का विज्ञान कहा जा सकता है, बहुत से लोगों के मन में ये प्रश्न आता है। चलिए हम एक करके करके सारे आपके क्वेश्चन जो है उसको सॉल्व कर देंगे। किसी विषय को सुसंगठित, सुव्यवस्थित या क्रमबद्ध ज्ञान को विज्ञान कहा जाता है। यानी ध्यान रखना है किसी भी विषय के सुसंगठित या सुव्यवस्थित या क्रमबद्ध ज्ञान को ही हम विज्ञान कहते हैं। विज्ञान ज्ञान की वह शाखा है जिसमें तथ्यों के आधार पर, यानी विज्ञान कारण पूछता है, कारणों के आधार पर उनका क्या किया जाता है, निर्वहन किया जाता है और उसके आधार पर उसके निष्कर्ष एनालिसिस किए जाते हैं और उसके होने ना होने पर उसके अस्तित्व पे भी इस बात का प्रश्न चिन्ह लगता है। और इसी प्रकार से हम देखते हैं विज्ञान के बारे में हमें पता चलता है। तो भाई अब एक एक करके तर्क के बारे में बात करेंगे। तो भाई विज्ञान अनुसंधान एवं पर्यवेक्षण, यानी इसी प्रकार लोक प्रशासन के अध्ययन में वैज्ञानिक पद्धतियों का प्रयोग किया जाता है। लोक प्रशासन के बारे में जब भी, भी हम पढ़ते हैं तो वैज्ञानिक परि जैसे किसी भी चीज़ का एनालिसिस करते हैं, उसका वर्गीकरण करते हैं, उसका परीक्षण करते हैं, उसकी सारणियाँ बनाते हैं, ठीक उसी प्रकार से लोक प्रशासन के लिए भी किया जाता है कि किस क्षेत्र की कैसी प्रशासनिक व्यवस्था है, कैसे वहाँ पर वर्गीकरण उसको क्लासीफाई किया जा सकता है। तो इस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि लोक प्रशासन भी विज्ञान की तरह ही एक विज्ञान है। दूसरी बात, विज्ञान के भांति लोक प्रशासन में नियमों का निर्धारण किया जाता है और उसके निष्कर्ष भी निकाले जाते हैं। इस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि भाई लोक प्रशासन एक विज्ञान है।
थर्ड बात की ओर बढ़ते हैं। तीसरी बात ये बताई गई है, लोक प्रशासन में कुछ निश्चित नियम या सिद्धांत और उसका क्रमबद्ध एक एक करके हम अध्ययन करते हैं, जैसे साइंस में होता है, एक एक चीज़ करके आपको पढ़ाई जाती है, सिस्टमेटिकली आपको सस्टेनेबली आपको बताया जाता है लगातार सतत रूप से। ठीक इसी तरीके से यहाँ पर भी लोक प्रशासन में भी यही बात आती है। इसके अलावा लोक प्रशासन अनुभव अनुभव का एक ऐसा विज्ञान है जिसका अध्ययन अनुभवों के आधार पर ही किया जा सकता है। और ठीक इसी प्रकार से विज्ञान को भी देखिए हम, जब तक हम साइंस को एक्सपीरियंस नहीं करते जब तक लोक प्रशासन जो है वो नहीं माना जाता। अब बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो विज्ञान मानने से इनकार करते हैं और रियलिटी अगर हम देखें तो लोक प्रशासन जो है वो विज्ञान ज़्यादातर हमें नहीं दिखती है। तो भाई उनके क्या तर्क है, उनका कहना है कि भाई लोक प्रशासन में क्या है कि निश्चितता का अभाव है। जैसे साइंस जो होता है, साइंस में हर चीज़ निश्चित होती है, आज जो है भविष्य में भी वही रहेगी, वो साइंटिफिकली प्रूव हो चुकी है। परंतु लोक प्रशासन में ऐसा नहीं होता, इसमें कोई भी नियम ऐसा निश्चित नहीं होता जो समय के अकॉर्डिंग वैसा ही बना रहे। दूसरी बात, सार्वभौमिक सिद्धांतों का अभाव। इसमें हम देखेंगे कि भाई हमेशा के लिए, जैसे कि ये पॉइंट में बताया गया, हमेशा के लिए निश्चितता नहीं होती कि ऐसा ही होगा, लेकिन साइंस में क्या होता है, निश्चितता होती है कि भाई हमेशा ये चीज़ें ऐसी ही चलने वाली है। तो हम इसके अंदर ये भी चीज़ कॉन्सेप्ट को देखते हैं। अगला, अगला पॉइंट है पर्यवेक्षण तथा परीक्षण का अभाव, यानी हम लोक प्रशासन का पुनः निरीक्षण नहीं कर पाते। वहीं साइंस की बात करें तो साइंस को आप कितनी बार भी पुनः निरीक्षण कर सकते हो, परंतु लोक प्रशासन का आप पुनः निरीक्षण नहीं कर पाते। लोक प्रशासन एक आदर्शात्मक है या आदर्श या नैतिक व्यवस्था पर आधारित होती है। इसकी वास्तविकता हमें बहुत कम दिखाई देती है, परंतु साइंस की हमें वास्तविकता बिल्कुल दिखाई देती है, वो पूरे तथ्य और कारणों के आधार पर होता है। इसके अलावा कार्यकरण सिद्धांत का अभाव, कार्यकरण सिद्धांत का अभाव का मतलब क्या है, विशुद्ध विज्ञान की तरह इसे लागू नहीं किया जा सकता। अगला है भविष्यवाणी और पूर्ण कथनीयता का अभाव, यानी भविष्य में भी ये ऐसा रहेगा ऐसा कहना कहीं भी संभव नहीं है, इसीलिए हम कहते हैं कि ये एक विज्ञान नहीं है। अगर हम निष्कर्ष की बात करें तो लोक प्रशासन एक जटिल व्यवस्था है। लोक प्रशासन के मामले अगर हम देखें, लोक प्रशासन में ऐसे शासकीय मामले शामिल होते हैं ऐसे जो कि एक कला की तरह होती है, ये बहुत ज़्यादा अभ्यास करने के बाद ही हमारे लिए विकसित हो पाते हैं। और लोक प्रशासन अध्ययन पद्धति के कारण इसे विज्ञान माना भी जा सकता है, क्योंकि कई बार हम इसके अंदर साइंटिफिक रूप का प्रयोग करते हैं, पर ये प्योर साइंस नहीं माना जा सकता। तो गाइस इसी हिसाब से आप लोगों को इस क्वेश्चन का निष्कर्ष लिखना है। I hope आज की इस वीडियो से आप लोगों को बहुत वैल्यू मिलेगी और इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग और मज़ेदार वीडियोस पाने के लिए आप हमें लाइक करेंगे, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करेंगे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करेंगे, ताकि आने वाली जैसी कोई हमारी आपके लिए इंपॉर्टेंट वीडियो है जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। चाहे आप फर्स्ट ईयर के, सेकंड ईयर के, थर्ड ईयर के, मास्टर्स के, जैसे भी स्टूडेंट्स हो, तो आपको आज की इस वीडियो से ज़रूर लाभ मिलेगा। चलिए मिलते हैं हम आपसे अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।